36 गड़ के बलरामपूर में एक महिला की मोत के बाद पूर्व ग्रेह मंत्री महिला के घर पहुंचे हैं इस दोरान उन्होंने सरकार से मुआवजा दिलाने की बात भी कही उन्होंने कहा कि उनके द्वारा मुआवजा दिलाने का प्रियास किया जाएगा और सरकार तक परिजन की अंबिकापूर बनारस हाइवे मार्ग पर ग्राम धोधा में सुरजपूर पुलिस द्वारा नाका लगा कर अन्य प्रांतों से आने जाने वाले लोगों की जाच की जा रही थी तब ही मृतिका की बलेरो वाहन पहुंची और वाहन चालक से इपास की मांग की गई वाहन चा मृतिका को रास्ते में ही वाहन से नीचे उतार कर फरार हो गया मृतिका की परिवार वाले किसी तरह दूसरे साधन से घर ले गई मामला सुर्ख्यों में आने पर पर परदेश के पूर्व ग्रिह मंतरी राम सेवक पैकरा मृतिका के घर पहुंचे और लोगों को आश्वास गयना की एक महिला थी जो इलाज के लिए अंबिगा पूर जारी थी दरन सूरजपूर पूलिस जांचना का द्वारा उससे रोका गया था जिसके बाद उसकी मौत हो गई थी इस पर भारती जनता पाल्टी ने संग्यान लेते हुए कारवाई की बात कर रही है और आब भी गटना इस्ता लाय थे इस पर क्या कहिंगे है व कि चैनकारी मिला है जैना कि एक देवांगल परिवार जिहानी भाई पतिरौम अधार है पूर जिबान सुर्वारी के बीमारी के लिए जैसा हूँ नाज बहती है जिसी लिए capacity है निननी है मैं कहा सकता हूँ पूलिस की मान कि एक गंटा डेट गंटे से अगर कि चौकी के सामने है ने रोका गया जिसे उसकी मृत्व हुई है अमने भी एक सुना तो बड़ा है मैं भी इस गपना करता हुई हूं तो इस प्रसासन जिस तरह समाने तौस से देखा जाए तो उसके अंदर मानवी पर बिती समाप हो गई ह कर दूं अगर में अगर का बरेक कि लगा दिया जाए हुई यह हमापर जो के लिए और उसके साथ साथकर दो जो ऑने जो बाक्स किया उसे परकला कि जो राइवर है गाड़ी मालिक का जो राइवर लेक्पर हो ही है उसके बीरास्तर पॉने काम कि शोट गगई अगर इस सम्मन में हम लोगोने कार्टी ने भी हमारे भार्थ जन का पार्टी के मुझे लगता है इस पर विधांश्मा भी इसको बात उठाए जाएगा और इस पुरिक परिवार को मौजा मिले कि उसप्र वखकों मिले और दोशी हो अ क्योंभी करदीत रहा हो दो इससे उसके मंदा हिए which इसका न्याय के लेए है और आज बात्जंता पार्टी के वह गोश्चास लेकर हमाने मंदल के लाटना था पर लोग उस्कृत परिवार से मिलने गए थे करवाई के लिए हम लोगों ने मांग किया है जो ड्राइबर भागा था सब्सक्राइब करवाई हो और जैसा वहां के आना परवार से बात हुए उसका रहा है सर वर्तमान सरकार का वह एक पार्टी का पदादीकारी है और घटना हुए लगबग तीन दीन हो गटना के दिन से अभी तक वह फरार है काफी दबाओ सरकार के द्वारा बनाया जा रहा है कि उसकर फाइयार नहों वह फरार अभी तक चल रहा है और पूलिश के वाल करी के हो गया लेकिन बताने को तयार नहीं है क्या धारा लगा है क्या हुआ है कैसे हुआ है तो सरकार समय जो मैं देख रहा हूं परोना के बहाने कहने कहीं पुलिश की जनता सी किया है तो अपनों में देखा होगा करोड़ा के माध्यम से क्यों बड़ी गड़िया है तो इसमेदा दिखना ही चाहिए कि हम अस्पताल जारें जिला मुद्धा से चूटी हुआ था तेकिन कहीं ने कहीं इसमें लपरोही या पुलिश की जो गड़बड़ी के कारण वहां पर अपर अपरोही प्रोही प्रोही लाव मेले पुलाव जाम मेले और श्रीयों पर करवा ही तो इसमेदा ने बार किया एसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थान्यवारी सब्सक्राइब करते हैं